नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, तुलसी एक अत्यंत पवित्र पौधा है। इसे पुराणों में केवल पौधा नहीं कहा जाता है, बल्कि यह साक्षात लक्ष्मी है। तुलसी मां लक्ष्मी का रूप ही है, जिन्हें प्राचीन वृंदा नाम धा नाम से जाना जाता था। इसीलिए यह पौधा अत्यंत पूजनीय। इसकी नित्य पूजा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। इस पौधे का कभी अपमान नहीं करना चाहिए। दोस्तों, आप सभी के घर में तुलसी का पौधा अवश्य होगा और आप भी तुलसी की देखभाल जरूर करते होंगे। लेकिन क्या कभी आपने तुलसी के पौधे को गौर से देखा है? यह पौधा आपको बहुत ही महत्वपूर्ण संकेत देता है। आपको नित्य इस पौधे को ध्यान से देखना चाहिए। तुलसी के पत्तों का गिरना, तुलसी के पत्तों का सूखना, तुलसी के पौधे का सूखना, तुलसी के पौधे का हरा भरा होना, तुलसी के पौधे के पास अन्य पौधों का उगना, तुलसी पर चींटियों का निकलना आदि अनेक प्रकार के संकेत हमें दिखाई देते हैं। इन संकेतों का बहुत अधिक महत्व होता है। इन संकेतों से हमें भविष्य में आने वाली शुभ अशुभ परिस्थिति का पता चलता है। आपके जीवन में खुशियां आने वाली हैं या संकट आने वाले हैं, इसकी जानकारी तुलसी का पौधा पहले ही दे देता है। यदि तुलसी के पौधे का ध्यान से निरीक्षण करेंगे तो आपको भविष्य में होने वाली कई महत्वपूर्ण घटनाओं की जानकारी मिल सकती है। तुलसी एक अलौकिक शक्ति है। तुलसी में साक्षात मां लक्ष्मी निवास करती है। इसी कारण से तुलसी भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। जहां पर तुलसी का पौधा होता है, उसे स्थान पर मां लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु निवास करते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, जो तुलसी की पूजा करता है उसे नर्क में जाना नहीं पड़ता है। मृत्यु के पश्चात अगर मृत व्यक्ति के मुख में तुलसी के पत्ते रखते हैं तो उसे प्राणी की कभी अधोगति नहीं होती है, उसकी आत्मा को मोक्ष की प्राप्ति होती है। तुलसी को जल देने वाले और तुलसी की सेवा करने वाले सभी मनुष्य मृत्यु के पश्चात श्री कृष्ण के धाम गोलोक में जाते हैं। जिस घर के सामने तुलसी का पौधा होता है उसे घर में बुरी शक्तियों निवास नहीं करती है। इसीलिए शास्त्रों में घर के सामने तुलसी का पौधा लगाने का विधान किया गया है। जिस घर के मुख्य द्वार के सामने तुलसी का पौधा होता है उसे घर में कभी अकाल मृत्यु नहीं होती है। लेकिन तुलसी का पौधा कभी गंदगी वाले स्थान पर नहीं रखना चाहिए। कुछ लोग जाने अनजाने में तुलसी का पौधा नाले के पास लगा देते हैं। ऐसी भूल कभी नहीं करनी चाहिए। तुलसी का पौधा हमेशा जमीन से ऊपर लगाए। तुलसी के पौधे पर गंदा पानी कभी नहीं गिरना चाहिए। हमने साक्षात इसका प्रमाण देखा है। जिस घर में तुलसी का पौधा गंदगी वाले स्थान पर अथवा नाले के पास लगते हैं उसे घर में सदैव बीपदाएं आती रहती है। इसीलिए आप ऐसी गलती कभी ना करें। तुलसी को हमेशा गमले में लगाएं और जमीन से ऊपर रखें। दोस्तों, और एक बात आप ध्यान में रखें कि तुलसी के पौधे के पास अन्य प्रकार के पौधे न लगाए, जैसे मनी प्लांट, कांटेदार पौधे, कैक्टस या अन्य दूध वाले पौधे तुलसी के पास कभी ना लगाए। यह पौधे नकारात्मक ऊर्जा निर्माण करते हैं। साथ ही यह पौधे तुलसी के पौधे को कष्ट देते हैं, जिस कारण से तुलसी का पौधा सूखने लगता है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जिस घर के लोग तुलसी के पौधे की नित्य पूजा करते हैं उसे घर में कभी शोक नहीं होता है। साथ ही तुलसी का पौधा लगाने के पीछे यह भी महत्वपूर्ण कारण है कि यह पौधा हमें भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में पहले ही सूचित करता है। तुलसी के पौधे को नित्य जल देते हुए उसका निरीक्षण करें और यदि आपको ऐसे संकट अथवा लक्षण दिखाई दे तो आप उनसे जुड़े अर्थ अवश्य ही जान लें। यह संकेत बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। तुलसी का पौधा हमारे जीवन पर आने वाली विपदाओं को पहले ही जान लेता है अथवा अन्य प्राकृतिक और दुष्ट शक्तियों के कारण उत्पन्न होने वाले उत्पादों के बारे में हमें यह पौधा पहले ही सूचित करता है, जिससे हम सावधान होकर उसे संकट की परिस्थिति का सामना कर सके। पुराणों में ऐसे कई प्रकार के उत्पादों के बारे में बताया गया है। जब भी जीवन में अच्छा या बुरा समय आने वाला होता है तो हमें हमारे आसपास मौजूद पेड़ पौधों के द्वारा संकेत प्राप्त होते हैं। तो चलिए जान लेते हैं तुलसी के पौधे के माध्यम से हमें कौन-कौन से संकेत मिलते हैं। अगर आपके भी घर के सामने तुलसी का पौधा लगाया हुआ है तो आप यह वीडियो अवश्य देखें और उन संकेतों के बारे में जान लें। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। सबसे पहला संकेत है प्रिय दोस्तों, तुलसी के पौधे का अचानक से सूख जाना। यदि तुलसी के पौधे की अच्छी तरह से देखभाल की जाए तो वह कभी नहीं सूखता है। शास्त्रों में तुलसी के पौधे का सूखना बहुत ही अशुभ माना जाता है। कई सारे प्रयास करने के बावजूद भी तुलसी का पौधा अचानक ही सूखने लगता है। तुलसी का पौधा मृत दिखाई देने लगता है। ऐसा हो तो यह आपके घर पर आने वाले किसी बड़ी विपदा का संकेत समझना चाहिए। किसी कारण से आपका संपूर्ण धन खर्च हो सकता है या फिर आपको व्यापार में बड़े घाटे का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए तुलसी का पौधा अचानक सूखने लगे तो सावधान हो जाना चाहिए। दूसरा संकेत है दोस्तों, तुलसी के हरे भरे पत्तों का अपने आप ही गिरना। यदि आपके घर में मौजूद तुलसी के हरे भरे पत्ते अपने आप ही गिरने लग जाए तो इसे अशुभ संकेत समझना चाहिए। यदि पत्ते पीले होकर हवा के कारण गिरने लगे तो यह प्राकृतिक है, किंतु तुलसी के हरे भरे पत्ते गिरने लगते हैं तो मां लक्ष्मी आपसे नाराज है और आपको संकेत दे रही है कि वह आपका घर छोड़कर जा रही है।
आपके घर में कुछ ऐसे कार्य हो रहे हैं जो मां लक्ष्मी को प्रिय नहीं है, जैसे घर के सदस्यों में लड़ाई झगड़ा होना, घर की स्त्रियों के साथ अत्याचार करना अथवा उनका अपमान करना, घर में शराब और मांस का सेवन किया जा रहा हूं, तो ऐसे घर में मां लक्ष्मी कभी नहीं रुकती है। तीसरा संकेत है तुलसी के पास दूसरे पौधों का उग जाना। यदि आपके घर के तुलसी के पौधे के आसपास अन्य छोटे-छोटे पौधे उगाने लगते हैं तो यह शुभ संकेत है। यह संकेत है कि आपके घर में खुशियां आने वाली है, आपको अनेक मार्गों से धन की प्राप्ति होगी अथवा आपके व्यापार में वृद्धि होगी। यदि आपके घर के सामने कोई तुलसी का पौधा अपने आप ही उग जाता है तो आपके घर में साक्षात मां लक्ष्मी ने प्रवेश किया है, ऐसा समझना चाहिए। जहां पर मां लक्ष्मी स्वयं चलकर आती है वहां के पौधे अपने आप हरे भरे हो जाते हैं। चौथा संकेत है तुलसी के पौधे के पास चींटियों का आना। अगर आपके घर के सामने लगे हुए तुलसी के पौधे के गमले में अचानक से चींटियां आने लग जाती हैं तो यह शुभ संकेत है, किंतु तुलसी के पौधे पर अन्य कीड़े मकोड़े लग जाते हैं तो इसे अशुभ संकेत समझना चाहिए। तुलसी पौधे पर मकड़ी के जाले होना धन के नाश का सूचक है, इसे तुरंत हटा देना चाहिए। तुलसी पर मकड़ी के जाले लगाते हैं तो आपका धन चोरी होने की संभावना होती है। पांचवा संकेत है तुलसी के पौधे का हरा भरा होना। अगर आपका तुलसी का पौधा सदा ही हरा भरा रहता है, उसे पर मंजरी लगती है और पौधा बहुत ही सुंदर दिखाई देता है, तो यह बड़ा शुभ संकेत है। जितना तुलसी का पौधा सुंदर और हरा भरा दिखाई देगा, उतना ही आपका परिवार सुखी और समृद्ध रहेगा। घर के बाहर लगे तुलसी के पौधे को देखकर ही आप अनुमान लगा सकते हैं कि उसे घर का वातावरण कैसा है। अगर घर का वातावरण पवित्र है, घर में अच्छे संस्कारों वाले लोग रहते हैं, तो उनका तुलसी का पौधा सदा ही हरा भरा रहता है। तो दोस्तों, अगर आपके भी घर में तुलसी का पौधा है तो उसकी अच्छी तरह से देखभाल अवश्य ही करें। तुलसी मां आपको सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य प्रदान करेगी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और साथ ही आपके अपने चैनल VR STUDY को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी, जय श्री राम अवश्य लिखना ना भूलें। धन्यवाद।